हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि neet 2021 का जो एग्ज़ाम है वो साल में दो बार होगा, ठीक है। इसके रिगार्डिंग छात्र मुझे काफ़ी बार कमेंट्स कर चुके हैं कि सर इसके बेनिफिट्स क्या हो सकते हैं, ठीक है, इसके एडवांटेज क्या हो सकते हैं, disadvantage क्या हो सकते हैं। मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर नीट का एग्ज़ाम साल में दो बार होता है, हालांकि ये कंफर्म हो चुका है, हेल्थ मिनिस्ट्री ने इसके लिए जो है आ, हरी झंडी दे दी है कि साल में दो बार एग्ज़ाम हो सकता है, क्योंकि स्टूडेंट्स की मांग थी कि जब जेईई मेंस वालों को चार बार मौका मिल सकता है तो क्या हमको दो बार भी मौका नहीं मिल सकता। तो मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ, काफ़ी स्टूडेंट्स मुझे कमेंट्स कर चुके हैं, काफ़ी बार पूछ चुके हैं कि सर neet 2021 का जो एग्ज़ाम है साल में दो बार होगा तो क्या इसकी बेनिफिट्स रहेंगे, क्या एडवांटेज रहेंगे। एडवांटेज तो रहेंगे ही रहेंगे, साथ ही इसके disadvantage भी बता दीजिएगा, इससे हमें क्या नुकसान भी रह सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए है, वीडियो में अंत तक बने रहेगा। वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया हो वीडियो को लाइक कर दो, Technical Hindi Guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर कर दें, जिससे सभी स्टूडेंट्स को इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है UNACADEMY में बताना चाहूँगा, UNACADEMY ने यहाँ पर जो है all India ranker summit for NEET UG students के लिए स्टार्ट किया है, जो कि फ्रेंड्स 20 फरवरी से स्टार्ट हो चुका है। आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, कोई भी कॉस्ट आपको नहीं देनी है, बिल्कुल फ्री है। इसी के साथ यहाँ पर 20 फरवरी का जो Schedule रहा है, ठीक है, जो टॉप रैंकर स्टूडेंट्स होते हैं उनके साथ, ठीक है, ये 21 फरवरी आज का Schedule है, ठीक है, इसको ज्वाइन कर लीजिएगा, कोई भी रुपया आपको नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो टॉप एजुकेटर हैं इंडिया के, वो डिस्कस करेंगे टॉप रैंकर स्टूडेंट्स के साथ, जो टॉप रैंकर स्टूडेंट्स हैं आज का ये है, ठीक है, ठीक है, यहाँ पर आज का ये स्टूडेंट्स रहेंगे जिनके साथ डिस्कस किया जाएगा टॉप एजुकेटर द्वारा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, कोई कॉस्ट नहीं देनी है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री। इसी के साथ फ्रेंड्स मैं बताना चाहूँगा आपके लिए कि अगर आप नीट का SUBSCRIPTION लेना चाहते हैं तो अभी कुछ ही दिनों का आपके पास समय है, 10% ऑफ मिलेगा। अगर आप SUBSCRIPTION लेना चाहते हैं हमारे referral code TCH10 डाल करके तो आपको 10% ऑफ मिलेगा। जल्दी SUBSCRIPTION ले लें, बाद में आपको फिर 100% का ही SUBSCRIPTION लेना होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं एडवांटेज की बात करूँ कि आपके लिए क्या फ़ायदे हो सकते हैं, तो फ़ायदे तो कई हो सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा, पहला फ़ायदा यहाँ पर ये होगा कि will be able to take the exam with confidence with confidence, यानी कि जब भी आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो एक फुल कॉन्फिडेंस के साथ, फुल डेडिकेटेड के डेडिकेट के साथ आप एग्ज़ाम दे पाएंगे। इसके पीछे रीज़न ये है, अगर आपकी प्रिपरेशन कम है, ठीक है, फिर भी आप फुल डेडिकेटेड फुल कॉन्फिडेंस के साथ एग्ज़ाम देंगे। वो इसलिए देंगे क्योंकि आपको ये पता होगा कि अगर हम इस बार अच्छा स्कोर नहीं कर पाए तो हमारे जो दूसरा एग्ज़ाम होगा, ठीक है, चाहे पंद्रह दिन बाद हो चाहे एक मंथ बाद हो, तो उसमें हम अच्छा स्कोर जो है कर पाएंगे, ठीक है। तो आप इस रीज़न की वजह से फुल कॉन्फिडेंस के साथ एग्ज़ाम दे पाएंगे, ठीक है। देखिएगा, मैं अपना रिव्यू यहाँ पर दे रहा हूँ, किसी का यहाँ पर अपडेट नहीं आया, मैं अपना रिव्यू दे रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि जिस तरह से जेईई मेंस का चार बार एग्ज़ाम हो रहा है तो वो स्टूडेंट्स कहीं ना कहीं अपने कॉन्फिडेंस के साथ एग्जाम देंगे कि फर्स्ट में नहीं हो पाए तो सेकंड में करेंगे, सेकंड में नहीं हो पाए अच्छा तो थर्ड में करेंगे, अंत फोर में तो करेंगे ही करेंगे, ठीक है। तो आप फुल कॉन्फिडेंस के साथ एग्जाम दे पाएंगे। और मैं आपको बताना चाहूँगा यहीं पर कि ये नहीं कि अगर आपका पहला एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर नहीं हो पाया तो सेकंड एग्ज़ाम आप नहीं दे पाए, ऐसा कुछ नहीं है। एग्ज़ाम आप दोनों दे पाएंगे, लेकिन बशर्ते यहाँ पर कंडीशन ये रहेगी कि जब भी आप एग्ज़ाम देंगे, ठीक है, तो एग्ज़ाम देने के टाइम जो दो बार एग्ज़ाम होगा उन दोनों एग्ज़ामों में से जिसका स्कोर ज़्यादा होगा वही स्कोर आपका मान्य होगा, ठीक है। मान लीजिएगा आपने फर्स्ट एग्ज़ाम दिया, फर्स्ट एग्ज़ाम में आपके 720 में से मान लीजिएगा 500 नंबर आ गई, फॉर एग्जाम्पल मैं आप एग्जाम्पल बता रहा हूँ। सेकेंड एग्ज़ाम में आपके जो है मान लीजिएगा 450 रह गए, ठीक है, या मतलब एटलीस्ट 500 से कम रहे, चाहे 490 रहे हों, चार सौ पचानवे, तो आपका जो नंबर काउंट किया जाएगा, जो आपका वैलिड होगा, ठीक है, वो आपका 500 नंबर ही काउंट होगा, यानी कि जो बेस्ट स्कोर रहेगा वही यहाँ पर आपका माना जाएगा। अगर 500 स्कोर फर्स्ट में रहा है, सेकंड एग्जाम में आपने मान लीजिए कि साढ़े पाँच सौ कर दिया या 600 कर दिया, तो आपका सेकंड एग्जाम का जो स्कोर रहेगा वो वहाँ पर वैलिड रहेगा, ठीक है। तो कंडीशन ये रहेगी। दूसरी यहाँ पर ये है कि if for some reason the first exam in missed then you will be able to give the second exam. अगर आपने बाई चांस किसी भी कारण से, रीज़न बहुत सी हो सकती हैं कि आपने फर्स्ट एग्ज़ाम जो है मिस कर दिया, नहीं दे पाए, तो आप सेकंड एग्ज़ाम जाकर दे सकते हैं, ठीक है। किसी ऐसे होते हैं कहीं चले जाते हैं, नहीं पहुंच पाते हैं, लेट हो जाते हैं एग्ज़ाम में जाने से, जाने से, या आप बीमार पड़ जाते हैं, तो कोई कंडीशन ऐसी बहुत सी कंडीशन होती हैं, ठीक है। उसके बाद आप सेकंड एग्ज़ाम दे पाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। तीसरा आपका है those who are giving exam for the first time will be benefit, ठीक है। ऐसे सभी कैंडिडेट्स जो फर्स्ट टाइम एग्ज़ाम दे रहे हो अपनी लाइफ का, तो वो यहाँ पर जो है फर्स्ट एग्ज़ाम जब वो देने जाएंगे तो फर्स्ट एग्ज़ाम में उनको एक उनका कह सकते हैं आप कि जो फ्रेशर स्टूडेंट्स होते हैं वो जब फर्स्ट एग्ज़ाम देने जाते हैं तो उनका थोड़ा जो है झिझक सी रहती है उनमें कि पता नहीं कैसे एग्ज़ाम होगा। तो वहाँ पर जब वो फर्स्ट एग्ज़ाम देने जाएंगे तो उनका बेनिफिट हो रहेगा और सेकेंड एग्ज़ाम में वो अच्छा अपना कॉन्फिडेंस के साथ एग्ज़ाम दे पाएंगे, ठीक है। तो ये कुछ तीन चार एडवांटेज हैं जो मैंने आपको मोस्टली ये जो है प्रोबेबिलिटी रहती है एडवांटेज की। Disadvantage की बात करूँ तो disadvantage छात्रों को बहुत सही रहते हैं, किसी को नहीं है ऑनलाइन एग्ज़ाम पसंद, ठीक है, कोई नहीं चाहता है कि एग्ज़ाम दो बार हो, तो वो उनके लिए सभी disadvantage होंगे। तो ये मुझे बताना था। इसके रिगार्डिंग जो कैंडिडेट्स को कोई क्वेरी वगैरह हो कमेंट में पूछ सकता है।